एलो स्टुडेंट्स वेल्कम टू यूनिक एग्रिकल्ट से क्लास तो आज की हमारी क्लास से काफ़ी इंपोर्टेंट रहने वाली है हम इसमें बात करेंगे इंपोर्टेंट तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको वीडियो की नॉटिफिकेशन है और सबसे पहले मिले तो चलते हैं हमारे फिर्स्ट कोशन की और तो हमारा फिर्स्ट कोशन क्या कहता है साइज मैं साइस आउडलोची और अब्जरवेट्री तो आपको जो मेत्र अब्जर वेटिवेट्री उसकी साइज बतने एधिकेश मौस्म विग्जयान के वेग साला का आकार ठीक है अगर इंदी में बात करें तो उसका जो आनसर अपना देने वाला देखते हैं फॉस्ट ऑप्शन क्या बोलता है इसकी साइज जो है 72, 40 मीटर होती है ठीक है उसके बाद बात करें तो 62, 60 मीटर ठीक है और थर्ड ऑप्शन की 55 to 35 मीटर और फॉर्थ ऑप्शन जो है हमारा 62, 40 तो इस कान से जो रहने वाला है तो अब्जर्वेटरी की बात करें मेटर लोजिकल इसकी साइज जो है वह रहती है 55 to 35 हमारी मेटर ठीक है 55, energ इसकी लेंज रहती है ठीक है मेर, तो यह मान लो हमारी ब्जर्वेटर ठीक है ठीक है अब्जर्वेटर तो इसकी जो और अगर हम बात करें इस-2 इस-2 वेस्ट की बात करें तो इसकी 36 मिटर इसकी लेंद रहेती है तो यह हमारी मेटरलोजिगल ओफजर्वेटरी इसमें अलग-अलग परामिट्र जैसे की हम बात करें एनेमामिट्र की मैं था और रेंगेज की इन यह सब अलग-अलग जगह होता है यह अलग यह प्रेजेंट होते हैं तो से अलगًअख सबyangत्री के आगे बात करेंगे इसके बारे में उब्सेर वेटरी के बारे में चलते हैं नेक्स्ट कोशन पर तो अगर हम बात करें अब्सेर्वेटरी की तो अलग-अलग क्लासिफिकेशन अलग-अलग भी दिया गया है जैसे कि यह बेस्ट ओन डिफ्रेंट टाइपस ऑफ इंस्टूमेंट इंस्टूल जिन पर में observations लेते हैं ठीक है तो class one type observatory का अगर हम बात करें तो यह both reading both reading and self reading instruments इसमें installed होता है ठीक है और यह at least 4 weather parameters को observe करता है ठीक है जिसे कि हम बात करें temperature हो गया ठीक है तो अगर हम में बात करें class one observatory के तो यह दिन बर में तेन वार रिटिंग के वह लेते हैं एकदो 7 hours पर ठीक है 7 hours पर 14 hours पर और 17 hours ठीक है तो यह तिन बर में तीन बार observations लेता है ठीक है अगर हम बात करें class तो यह only reading instrument इसमें present होता है ठीक है और यह है तीन वेदर परामेटर कोई capture करता है या observe करता है ठीक है और दिन बर में एक तो 7 गंटे में और 14 गंटे में ठीक है यह दो बार रेडिंग्स जो है फूल लेता है अगर हम बात करें class third observatory की तो class third observatory only reading जो है instruments इसमें present होते हैं और यह एक दिन में एक दिन में या तो 7 गंटे पर या फिर 14 गंटे में observations को लेता है ठीक है यह हमारी observatory की बात होगी class one class two class three ठीक है अगर हम बात करें अधर classification की एट टाइप observatory की ठीक है अगर हम बात करें एट टाइप observatory की एट टाइप तो यह हमारी कहां पेस्तित है पूने महारास्ट्र में ठीक है पूने महारास्ट्र में ठीक है और अगर हम बात करें यह एवरी three hours में every three hours में reading लेती है या reading इसमें शो होती है ठीक है हम टाइप a observatory का mostly हम अगर हमको दिन बर में या single day में three three hours में यह reading प्रोवाइड करती है अगर हम बात करें बी टाइप observatory की ठीक है बी टाइप observatory की बात करें तो यह है दिन बर में three times इन्हें डे जो है observation या reading capture करती है अगर हम बात करें सी टाइप observatory की अगर हम बात करें सी टाइप observatory की तो यह हमें disease और पेस्ट का जो attack है उसकी reading capture करती है कितना इंसेक्ट पेस्ट का attack हो रहा है और कितनी disease हमें शोर यह ब्लांट पर ठीक है तो इसका यह observation देता है ठीक है तो इसका अगर हम बात करें डी टाइप observatory की कि टाइप अगर हम डी टाइप observatory की बात करें तो यह हमें डेजर्ट जो लोकस्ट है इसके बारे में टाटा प्रोवाइड करता है ठीक है अगर हम बात करें हमारे next observatory की तङया टाइप observatory कि यह में यॵी टाइफ ट्राण्सपरेशन का डाटा प्रोवाइड करता है ठीक है कि जात तो एक साथ जो होता है या वाकर का लोगर्स होता है उसे हम बोलते है यूपो ट्रांस्परेशन ठीक है जिसे हम इटी के नाम से भी जानते हैं तो नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं ऊपन इस condition को या उस कॉन सा टाइप का ड्रोट होता है इस condition में थीक है तो इन चारों में से आपको बताना है कौन सा ड्रोट जो है इस condition में फोता है तो अगर हम इस condition में बात तो इस condition में हमारा hydrological drought जिसमें क्या होता है कि हमारी सारी water body से ponds legs सारे चुछ सब कुछ है वह सूख जाते हैं तो इस condition में जो हमारा drought हाता है वह अगर हम बात करेंчто तो agriculture drought में हमारा जो है अभि बात करेंता हमना एटी की ठीक है ये बहुर réfर्टो ट्रांस्परेशान की अगर इसको पॉकलत ये अगर यंहाँस इफो ट्रांस्परेशन पोटेंचल ये पाल्टेंट होजाता है जानद ही पीटी से ज्यादा हो जाता है और हमारी जो लेंटेटोल eran और यह पोट्रांस्परेशन को फुल फिल नहीं कर पाती तो उस कंडिशन में अगर की बात करें जहां पर हमारा इंफ्राइस्ट्रक्चर की कम यह अगर अगर अवेलेबल नहीं होते और रहन फोल के वाटर को यह रेन वाटर को कैप्चर नहीं कर पाते उस कंडिशन में जो मारा रोट कंडिशन आती वह है एकोलोजिकल ठोट ठीक है तो मारे सारे टाइप हो गया नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे डिफ्रेंट टाइप ट्रोट से नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं तो हमारे अलग-अलग टाइप के ड्रोट से ठीक है मेटरोलोजिकल ट्रोट ठीक है और अगर हम बात करें मेटरोलोजिकल ट्रोट कि अगर काफी लंबे समय तक अगर बारिश नहीं होती है ठीक है या फिर जहां पर 75% एन्वल रे ट्रोट का रूप ले लेगा और उसे हम बोल देंगा है अगर हम बात करें तो अपने बात करी इससे पहले और जहां पर मत्तमाल दो हम जो हमारा प्रोडॉक्शन कर रहें ठीक है वह हम क्या करते हैं कंजप्शन के लिए या फिर हम एक्सपोर्ट के लिए प्रोड्यूस कर ठीक है तो उसकी रिक्वाइर्मेंट अगर हम फुल्फिल नहीं कर बाएंगे तो उस कंडिशन में हमारा सोच्व एक्वनोमिकल रोट होएगा ठीक है और एकलोजिकल रोट के मनें बात करी सब्सक्राइब नेक्स्ट कोशन पर अगर हम बात करने नेक्स्ट कोशन की तो के क्लासिफिकेशन के बात करें तो अलग-अलग साइंट नेक्स्ट क्लासिफिकेशन की बात करें तो अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग क्लासिफिकेशन दिये अलग-अलग बेशिस पर ठीक है तो अगर हम बात करें डीकलेन लेकलेन वेजिटैशन के बेशिटेशन के बिमेट को और कोपें अपनी बात करी तेंप्रेचर और रेंफोल के बेशिस पर अच्छा मौश्टर एंडेक्स के सीट बात करें कि तो ट्रोल टेंपरचर और मंत्ली होफिटी एक डिकल्टर से लिए हम टोल क्लास्टिफिकेशन को फोलो करते तो अच्छ इस एक इस में बात करतें है कि हमारा जो नैक्स पूर्शन की है है हाइट फ्रॉम सी लेवल ठीक है अगर हम बात करें हमारा जो समुत्री तल है उससे जो हाइट है ठीक है उसे क्या बोलते हैं इस इस क्वेशन के आंसर की तो इस क्वेशन का आंसर होगा यह हम बोल देते हैं इसको ऐलिवेशन जडेल टरम में तो यह मारा इसक्वेशन का आंसर के अगर हाइट के साथ अगर यह हाइट के साथ अगर तेंपरेचर इन्प्रेश होता है तो उसे बोलते हैं लेपस रेट अब यह एडबिटिक और अलग अलग टाइप की हो सकती है ठीक है तो नेक्स चलते हैं पॉशन की और नेक्स पोशन की और करने में डेकर आपको बताना है कौनसा करने में काम आता है थिए और हम बात करें इस कोशन के चौक्षन की घुर्स्ट रेंज हो Cafj में आपको बताना है कौन सा अप्षेंज मीडियम दाव नॡंग रेंज और अस्ट्रिकल मैं Strange तो चार प्शन में से कौन सा राइट होगा है अगर हम बात करें जो दो 1997 का तो युके मिसित और 27870 Peki अगर अगर हम बात करें medium range में तो medium range में आज़ा 3 to 10 days ठीक है अगर हम बात करें long range की more than 10 days की जो forecasting है वो long range forecasting use में लेते हैं ठीक है तो यह मारे forecasting हो गए आपको question पूछ ले जाएगा generally ठीक है और statistical method जो है जो हमारा यह फॉर्कास्टिंग के अलग-अलग मेथड जो हम नेक्स क्लास में बात करेंगे इस पॉर्षन का आंसर होगा वह देखते हैं क्या है यह सब्सक्राइब करें तो इसका आंसर की बात करें तो इसका आंसर रहेगा है थायूरिया जो है थायूरिया हम जनरली अगर बात करें तो यह सब्सक्राइब फ्रोष से बचने के लिए थीक है और यहां फिर हम जनरली अगर बात करें तो हमारी जो इरिगेशन है वह लाइट इरिगेशन अम क्रोप प्रोवाइड कर देंगे उससे क्या होगा टेमपरेचर जो तोड़ा इंक्रीज हो जाएगा औ और हम फ्रोस से बच सकते हैं, ठीक है, और नेक्स कोर्शन पर चलते हैं, नेक्स कोर्शन है हमारा सूटेबल टेंपरेचर फोर सीड जर्मिनेशन, अब इस कोर्शन में थोड़ा कॉंप्लिकेशन से, तो आपको कोर्शन के बेस पर आंसर देना, ठीक है, क्या अगर ऑप्शन अगर हम बात करें, तो इस कोर्शन का जो आंसर देने वाला है, वो होगा, इस कोर्शन के असाब से 25 से 30 दिगरी celsius, अगर हम बात करें, तो हमारा कहीं कहीं, 20 से 35 दिगरी celsius, जो है, एवरेच, ये सी जर्मिनेशन के लिए टेंपरेचर दिया हुआ है, ठीक है, अगर हम बा पराथ शेलीर्मिनेशन के लिए, जनरलली हम यह ura करते हैं, ठीक है, मैं से नेक्स कोर्शन पर चलते है, हमारा जो नेक्स कोर्शन है, वह ह start है, नायट्जन तुर्चेटरेशन इन अटáisपमोस्फीर, तो हमारे जो भार के आदार पर नायट्रोर्जन क्लिस में कितना होता है कि आपको चार आप्शन में सही आंसर बताना है अगर हम इसके राइट आंसर की बात करें तो हमारा अगर हम अलग अलग जो है हमारे कंसेट्रेशन की बात करें तो हमारा जो नाइट्रोजन का कंसेट्रेशन ने बोल्यूम बेस पर पर सेंटेज बेस पर वहता है अगर बात करी 75.527 या 76 पर सेंटेशन अगर हम बात करें और अगर हम बात करें आरगन की तो 0.9 इसका जो है वोल्यूम बेस पर रहता है और 121.282 परसेंट जो है वेट बेस पर रहता है ठीक है CO2 की बात करें तो CO2 का यहां पर अब अभी जो है चेंज हो चुका है अगर हम बात करें वोल्यूम के बेस पर तो 0.04 परसेंट जो है हमारा CO2 का कंसेटरेशन है और अब बात करें वेट बेस पर 0.045 ठीक है यह हमारा कंसेटरेशन है वेट बेस पर ठीक है तो यह हमारा जनरल गेस का कंसेटरेशन हो गया नेक्स्कोर्शन पर चलते हैं कि नइक्स्कोर्शन हमारा आलवीदो सब्सक्राइबि ओभी ऐज़ल वे यह आलबडया जाते है तो जिसको क्या निल जो लिएश वे हमारे जो सोलर हमें क्वमे और कितनी रिफ्लेक्ट होुई है तो उसी प्रोसेस को हम बलता है ऑल विड़ो Congrats कि और अगर हम इसके में नो की बात करें और राइस का जो न्यों के और है बॉह टौता ये 22 25 पर्ष अलग अलग बेश्स पहो सकते से सीड्लिंग के टाइम अगर बात करें ट्रांसप्लांटेट राइस की ट्रांसप्लांटेट के टाइम पर 11 जो है लिदो रहता है और जैसे से हम वेज़ेटेटी इस्टेज या मेचुरिटी की बोट जाते है तो ते दिरेंद्रीं इंक्रीज ह को गीते हैं या देवरात सिकाको केते हैं या टीएंवाल यास जो लुकी होआत को केते हैं ठीके तो जो मॉंसुन मेंने वह हम कहते हैं देवराज सिखागो ठीक है किसको कहते हैं देवराज सिखागो देवराज सिखागो हम क्या कहते हैं मौन्शुन मेन कहते हैं ठीक है अगर हम अलग-अलग metrological father के बात करें तो father of agrocalimatology वो किसे कहते हैं कोपेन को कहते हैं ठीक है अगर हम बात करें father of indian agrometology तो है हमारे ईले रामदास अगर हम बात करें इंडियन metrology के father की वो है देवराएच सिखा या मोंचुन में जिसे हम बोलते हैं अगर बात करें, father of agrometrology, father of agrometrology वो है dn-walia, कौन है dn-walia, उसके बाद बात करें, father of metrology, तो lucky hoard, ठीक है, यह हमारे father of metrology की बात होगी, ठीक है, next question पर चलते है, next question है हमारा, short term changes of atmosphere is known as, ठीक है, तो, why you mandal में होने वाले, अलप कालीन, बदलाओ को करते हैं, ठीक है, जो short term changes of atmosphere में, उसे क्या बोलते हैं, क्या atmosphere बोलते हैं, या weather बोलते हैं, या climate बोलते हैं, या monsoon बोलते हैं, तो, हम अगर बात करें, short term changes की, तो हम उसे बोल ठीक है, long term changes की बोल सकते हैं, climate, ठीक है, या हमारे short term changes की बात होगी, ठीक है, next question पर चलते हैं, next question है, which gases, which greenhouse gases linked with rice crop, ठीक है, तो rice crop के basis पे हमने बताना है, क्यों से इस से link, क्यों से greenhouse gases है, जो rice crop से link करती है, क्या neon करती है, क्या genome करती है, या argan करती है, या मिथेन करती है अगर हम ग्रीन आउस के से इसके बात करें तो ग्रीन आउस के से जो हमारी अलग अलग जैसे की हम बात करें हमारी ग्रीन आउस के से कौन कौन सी है जो हमारी Ben critics किसे जैसे मावनि लों मिथेन जो है सकाइंसर रेने वाला इसका इसकांसर पहले बात कर लिए हमारा मिथेन इसका पहले सोर कहरें instrumental जो हम इसंसर सि हमहारा मिथेन इसका नहग予 रहा ह bacter के जो हम इसकी फॉर्मुला की बात करें अगर हम green house gases की बात करें तो generally green house gases सब ज़्यादा contribution होता है CO2 का ठीक है उसके बाद बात करें methane का उसके बाद CFC का chlorofluorocarbon का उसके बाद बात करें N2O ठीक है यह हमारी clean house gases जो है वह है contribution होता है ठीक है in gases का green house gases में methane के हमने बात करी कि यह राइज क्रोप के से लिंक करती है ठीक है और अगर हम बात करें green house gases potential के basis पे सबसे ज़्यादा harmful कौन से होता है तो होती है CFC ठीक है CFC के बाद N2O उसके बाद CH4 उसके बाद CO2 ठीक है तो यह potential के base पे हो गया potential के base पे हो गया ठीक है next question पर चलते है हमारा जो next question है world metrological organization classified the cloud in Tdyke WMO के basis या सैतर इंडे तो वह कि कितने कर बाद करें था तो वह है या पांच पार्ट में या 8 पार्ट में या 3 पार्ट में या 10 पार्ट में अगर हम WMO के basis बात करें तो इसने 10 पार्ट को divide कर रहा है पते लेख सकते हैं का बीया से अप्रेख सकते हैं कुमुलास क्लाउट्स दिख रहे होंगे ये अलग अलग ग्लासिप्याई किया गया है और नेक्स्ट कुर्शन पर चलते हैं एनिमामेटर हाइड शुड भी ओब्जरवेटरी इन दे ओब्जरवेटरी ठीक है तो अब्जरवेटरी हमने बात करी ति उसमें जो एनिमामेटरी है वो कितने हाइड पर प्लेस की जाती है घ्राउंड से ठीक है तो तो यह बात करें तो जिसमारा wave and record the wind direction ठीक है अगर हम बात करें टो महरगर जो मैंजर करता है ठाद हम थर्मोघ्राफ की बात करें तो हमारा जो है एक graph होता है जो different temperature के basis पे ड्रो होता है ठीक है temperature को बोल सकते हैं temperature को calculate करने में thermograph का use कर सकते है बेरो graph बेरो graph जो है हमारा जो pressure है pressure को calculate करता है ठीक है तो आज class हम यहीं stop करते हैं और मिलते हैं next next video में तो channel को subscribe करें share करें दोल यहीं आवकी साथ है आपकी सराओ usually वाहीं आवके एम है एवाने का ज llegó यहार्ड़ा आपकी साथश्यों का जोर जो हमारा का कर दो चाहरा जो हम पोगईandır है झाल